नमस्कार, आदाब, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद हैं दो ऐसे लेखकों के साथ जिन्होंने एक बेहद ज़रूरी किताब मारुति आंदोलन जो 2012 में जिसने देश भर में मजदूरों के सवालों को प्रमुखता से सबके सामने रखा, उसको बहुत अच्छे तरीके से जिसका दस्तावेजीकरण करके हम लोगों के सामने रखा है और आज के समय में भी उसकी प्रासंगिकता कितनी ज़्यादा है, इसके बारे में बात करने के लिए हमारे साथ दोनों लेखक मौजूद हैं, अंजली देशपांडे जी और नंदिता हक्सर जी।
नमस्कार।
दोनों का परिचय सब जान ही रहे हैं। अंजलि जी लगातार सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर काम करती हैं, मानव अधिकार के तौर पर नंदिता जी आप लगातार काम करती रही हैं। तो इस किताब पे हम सबसे पहले चर्चा यहीं से शुरू करते हैं, जो आप, क्योंकि उस आंदोलन के 10 साल हो गए आज, बहुत सारी चीज़ें धुंधली पड़ती जा रही हैं लोगों की नज़रों के सामने। उस दौर में आपको कहाँ से ये कन्विक्शन या आपको लगा ये किताब लिखी जानी चाहिए, और आपने कब शुरुआत करी, कैसे आपका ये दौर रहा पूरा किताब लिखने का, उसके बारे में एक संक्षेप में बताइए।
आप कहेंगे? जब ये हुआ था मारुति में, ये Manesar में ये घटना घटी थी, तब से ही थोड़ी सी बेचैनी सी थी मुझे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि आमतौर पर हम ये सुनते हैं कि मज़दूर मारे जाते हैं, हताहत होते हैं, बहुत सारी फैक्ट्रियों में आग लगती है या दुर्घटनाएँ होती हैं और मज़दूर मारे जाते हैं, उनकी मीडिया में इतनी चर्चा नहीं होती है। मगर जब ये Manesar में ये घटना घटी तब मीडिया में कई दिनों तक लगातार इसकी चर्चा होती रही, टेलीविज़न पे काफ़ी इसका कवरेज हुआ और तब देखा था, तब से मुझे लगता था कि इसकी थोड़ी तहकीकात की ज़रूरत है कि ऐसा विरले ही होता है कि किसी प्रबंधक पर हमला हो या किसी प्रबंधक की मौत हो जाए। तो ये क्या कारण थे कि मारुति में ऐसी बेचैनी थी कि ऐसा कुछ हो, हो गया, ऐसा कुछ घट गया। एक बहुत बड़ी दुर्घटना थी निश्चित रूप से, लेकिन सिर्फ प्रबंधन के नज़रिए से नहीं बल्कि मज़दूरों के नज़रिए से भी। हज़ारों मज़दूरों की तो नौकरियां चली गईं, 546 लोग जो हैं वो उनमें परमानेंट थे जिनकी नौकरियां चली गईं, 148 लोग गिरफ्तार हो गए।
परमानेंट।
और इसके बाद हम दूसरे कामों में व्यस्त होते गए तो ये नेपथ्य में चला जाता है दिमाग के। धीरे-धीरे जब इस पर इसका फैसला आया और 13 मज़दूरों को उम्र कैद भी हुई, तो एक बार फिर लगा कि सोच के छोड़ दिया था, अब इस पे काम शुरू किया जाए। फिर इसके बारे में विचार करके मैंने काम करना शुरू किया और मैंने फिर नंदिता जी से कहा कि मैं काफ़ी मज़दूरों से बात कर रही हूँ और आपकी मदद मिल जाए तो ये किताब बहुत अच्छी हो सकती है। और ईमानदारी की बात तो ये कि इनके सहयोग के बिना ये किताब पूरी नहीं हो सकती थी। इस तरह से इस पर हमने काम शुरू किया।
आपका कैसा अनुभव रहा इस मजदूरों के सवाल को किताब में डॉक्यूमेंट करने में, जिस तरह से भूमिका आपकी रही या मजदूरों को जिस तरह से पढ़ा है आप लिखने से पहले एक जो ड्राफ्ट पढ़ा उसमें आपको कैसा अनुभव रहा था?
मैंने जब अंजलि जी के इंटरव्यूज़ पढ़ी तो मुझे तुरंत ये लगा कि ये अम, किस तरह से मैं कहूँ कि वर्कर्स में जो फीलिंग है, जो इमोशन है, वो आता है सामने। उनके दुख, उनका दर्द बहुत अच्छी तरह से मैंने इंटरव्यूज़ में, और साधारण इंटरव्यू वर्कर्स अपना बता रहे हैं, इसमें कोई आर्टिफिशियलिटी नहीं है, वो बता रहे हैं। जैसे कि वो कह रहे हैं कि हमें आ, आ, जब सुजुकी आए, जापान फैक्ट्री जब शुरू हुई, तो साढ़े सात मिनट का ब्रेक होता है। तो एक्चुअली साढ़े सात मिनट होता क्या है, इन रिपोर्ट्स में आया था, कुछ जो जांच हुई थी पहले भी रिपोर्ट्स में आया था कि इनको, लेकिन इन इंटरव्यू से फिर पता चला कि साढ़े सात मिनट में किस तरह से वर्कर को एक्चुअली शोषित किया जाता है कि आपको साढ़े सात मिनट, साढ़े सात भोपुर बजा, आप अपने अपना एप्रन उतारा, ग्लव्स उतारे, आपने अपने पुर्जे ठीक से रखे, ऐसे नहीं कि छोड़ के चले गए, भाग के अपने लॉकर के पास गए, आपने एक ग्लास उठाया, ग्लास के बाद आप चाय पीने आए, चाय आप लेंगे एक हाथ से, दूसरा हाथ से प्लेट भी नहीं मिलेगी।
ग्लास हटाया, समोसा।
आप एक समोसा, अगर आपको और भूख लगे तो जल्दी जल्दी खा के दूसरा समोसा, दोनों हा, एक हाथ में समोसा या ब्रेड पकौड़ा या जो भी हो, एक हाथ में चाय, भाग के बाथरूम, क्योंकि ये सुबह की शिफ्ट में पाँच बजे से उठे बाथरूम ही नहीं जा पाएंगे, बाथरूम गए, बाथरूम से आए, हाथ धोए, फिर ग्लास उस वक्त लॉकर में रखा, फिर भाग के जब तक ये असेंबली लाइन शुरू नहीं होती है, साढ़े सात मिनट। तो इसका क्या मतलब होता है, वर्कर पे असर क्या होता है? तो ये चीज़ें इनकी इंटरव्यू से बहुत अच्छी तरह से मुझे लगी कि ये आती हैं और ये बात जो है ये लोगों के सामने आनी चाहिए, लोगों को समझना चाहिए कि ये सबसे मॉडर्न फैक्ट्री हिंदुस्तान में और ये है हालत वर्कर्स की।
उसमें आपने एक किताब में लिखा है जिसमें बताया 2018 तक डिस्पोजल भी नहीं थे, तो उस समय आपको अपने मग जाने से पहले धो के भी जाने और लाइन भी लग रही है वहाँ, लाइन में लगना भी है, सारी चीज़ें।
हम्म, हम्म,
आप इसी तरह से सबसे जो बताया ना भाषा इस किताब की, क्योंकि हमने बहुत सारी किताबें देखी हैं जिसमें लेखक आमतौर पे जो ज़मीन से डॉक्यूमेंटेशन करता है उसकी भाषा बदलता है और एक साहित्यिक भाषा में लिखने की कोशिश करता है। लेकिन जब हम ये किताब पढ़ रहे हैं तो ऐसा लग रहा है जो एक मजदूर अपनी भाषा में ही बोल रहा है।
हम्म,
तो ये प्रोसेस का चुनाव आप लोगों ने क्यों किया और आपको लगे मुश्किल था या आसान था ये क्यों? क्योंकि अभी तक हम इस तरह की किताब बहुत कम ही या तो होंगी या तो कम से कम हमने तो, मैंने तो नहीं पढ़ी, जिसमें जिस भाषा में मजदूर, ऐसा लगता है किताब पढ़ते मजदूर अपनी कहानी खुद बता रहा है, उसमें लेखक का कोई कोटेशन नहीं है, शुगर कोटिंग जिसको या किस तरह से बातचीत है, वो आप लोगों ने क्यों चुना, इसके बारे में थोड़ा सा।
हम्म।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अपनी भाषा में हम दूसरों की बात कहना चाहें, ऐसा तो आमतौर पर होता ही है। असली बात, अगर हम उन्हें अपने समान समझते हैं, उनको खुद मुख्तार समझते हैं और ये समझते हैं कि वो अपनी बात कहने के लायक हैं और अपनी बात खुद अपनी ज़बान में कह सकते हैं, तो हमें उसका पूरा आदर करना चाहिए। ये शुरू से ही मेरा मानना रहा है। आप पत्रकारिता में भी देखते हैं, लोगों को कोट करते हैं तो उनकी भाषा में करते हैं ना। तो इसलिए ये कोई जानबूझकर किया हुआ फैसला नहीं था, ये तो मेरे शायद प्रकृति का या मेरे स्वभाव का अंग है कि मैंने कहा कि इन लोगों से मैं बात कर रही हूँ, इनसे मैंने पूछा है कि आप अपना नाम देंगे क्या, और जो इन्होंने कहा है वो हूबहू इनकी भाषा में ही लिखा जाना चाहिए। हाँ, उसमें ये होता है कि एक बात वो तीन बार कह देते हैं तो हम उसको जो है एक बार में कर देते हैं या दो बार, कहीं कहीं पर रिपीटेशन भी है उनकी बात में, लेकिन उसमें मुझे कोई एतराज़ नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि यही इस किताब की अहमियत है कि वो अपनी बात कह पाएँ और अपनी ज़बान में कहें।
यही चीज़ जैसे अब मैं किताब पढ़ रहा था, इसी में है एक जगह जहाँ वर्कर जैसे अपना ना जापान, वो जापानी संस्कृति सारी चीज़ें जिस तरह से लेके आए, साढ़े सात मिनट का टाइम क्लॉक, उसमें सारी चीज़ें, तो एक मजदूर, एग्जैक्ट नाम क्या था उनका भूल रहा हूँ, वो बता रहे अपनी बातचीत में किस तरह से उनके जीवन पर असर पड़ा इसका। वो घर पे भी उसी तरह से जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, बोल रहे हैं मैं मशीन बन गया हूँ, खुद ब खुद में ही एक तरीके से मशीन बन गया हूँ। तो उस कल्चर के बारे में जब आप लोगों ने पढ़ा या बाकी आसपास मॉडर्न दुनिया देख रहे हैं यार, जिस तरह से दिल्ली आसपास के पुरानी फैक्ट्रियों में भी है, तो उसको आप लोग कितना इम्पैक्ट हुआ या उसको आपने कैसे समझा और उसके बारे में डिटेल में गए तो क्या समझ में आया? म-, इंसान का जो मशीनीकरण हुआ इस नई मैनेजमेंट के आने के बाद, क्योंकि पीएसयू तो पहले भी थी उसके और बाद में भी है या और तरीके से, तो लेकिन पर्टिकुलर मारुति में साढ़े सात मिनट का या फिर, अ, क्या बताएं उसको, दो लिमिटेड समय में आपको इतने नट बोल्ट टाइट करने हैं, कन्वेनर बेल्ट आपको उस स्पीड से चलेगा, तो ये सारी चीज़ को मशीनीकरण, इसको आप लोग कैसे समझे या बताएं, आप बताना चाहें
मैंने तो एक्चुअली दो तीन वर्कर्स ने ये कहा कि इन्होंने चार्ली चैपलिन की मूवी देखी मॉडर्न टाइम्स, और उनको they could identify with that, दो तीन लोगों ने कहा। तो मैंने भी देखी थी, मैंने भी पढ़ा था, लेकिन जिस तरह का ये ऑटोमेशन है और जिस तरह से ये असेंबली लाइन 45 सेकंड्स में एक गाड़ी असेंबल होती है, ये मुझे तो सचमुच शौक, शौक से ज़्यादा कि अभी भी मुझे समझ नहीं आता है कि किस तरह से ये एक इंसान, एक, अम, कार सीट है, कार सीट शायद 23 किलोग्राम की है, वो कि, 8 घंटे में कितनी दफ़ा ये कार सीट उठा के उस पर लगाता है, हाथ में दर्द होता है, उसको कोई ऑफ नहीं हो सकता, बस कॉम्बीफ्लान खाओ और फिर से करो वो काम।
कैसे हो रहा है।
ये जो बात है, अ, मुझे अभी भी शौक लगता है कि इस तरह का काम किसी, किसी इंसान को करना पड़े। और ये जो पूरी लड़ाई किस लिए हुई थी कि अब वो 45 सेकंड्स एक मिनट हो गया है।
तो एक एक सेकंड पे लड़ाई हो रही थी। और इस चीज़ पे सुजुकी से जब पूछा गया, सुजुकी ने क्या कहा? उसने कहा कि जापान का जो मैनेजमेंट सिस्टम है उसमें से गीला तौलिया जैसा हम निचोड़ते हैं और अभी भी गुंजाइश है कुछ निचोड़ने की। तो ये जापानीज़ मैनेजमेंट हुआ, इसकी महिमा है।
ये जब उन्होंने चार्ली चैपलिन की मॉडर्न टाइम्स की बात कही थी तो मैंने भी देखी है, सभी ने देखी है, और चार्ली चैपलिन तो खैर हास्य व्यंग्य के उस्ताद थे। उस फिल्म में जब दिखाया ना वो नट बोल्ट, वो एक मशीन आती है उसको खाना खिलाती है, वो वहाँ उसे हटता ही नहीं है, मजदूर हटने नहीं देते उसको, तो कितनी हंसी आती है ना। लेकिन इन मजदूरों से जब मैं बात कर रही थी तो मुझे लगा कि यह हंसने वाली बात नहीं है, ये मतलब हर मजदूर के साथ ये होना है, सब एक मशीन के पुर्जे की तरह इतने बजे दस्ताने भोंपू बजा, सायरन बजा, दस्ताने उतारे, एप्रन उतारा, हेलमेट उतारा, सब। उनके पास एक दूसरे से हेलो हाय कहने का भी समय नहीं है, ये कहने का समय नहीं है कि आज मुझे समोसे में नमक ज़्यादा लग रहा है या चाय थोड़ी ठंडी हो रही है या गर्म हो रही है। तो मुझे बहुत ही हैरानी हुई कि चार्ली चैपलिन ने कैसे इसका अर्क इतने सालों पहले निकाल करके हमें बताया था और आज हम इसे, हम इसके रूबरू हैं, ऐसे लोगों के रूबरू हैं जो इसको झेल रहे हैं, भुगत रहे हैं और हमें पता ही नहीं है। इतने सालों में हमें पता ही नहीं था कि ये हो रहा है। और हम इसी शहर में रहते हैं।
हो सकता है आंदोलन के बाद भी बहुत लोगों को जानकारी नहीं मिल पाई। बहुत लोग जैसे मेरे जैसे लोग, हमने आंदोलन देखा, आंदोलन में क्या हुआ, हिंसा हुई या जो उसके बाद मजदूरों के साथ क्या हुआ, बहुत लोगों को जानकारी है। लेकिन मैनेजमेंट अंदर किस तरह से काम करता है मजदूरों का, क्योंकि जैसे हम देखते हैं ट्रेनी, ट्रेनी से कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय बनने का जो तरीका है, मुझे लगता है जब हम किताब पढ़ रहे हैं तो उसमें हर मजदूर जब नया आता है तो कहता है उसके बाजू में बहुत दर्द होता है, परेशान है, वो घर जाके दवाइयाँ खा के होता है, लेकिन धीरे धीरे उसकी आदत का हिस्सा हो जाता है। तो एक दिखाता है किस तरह से इंसान मशीन बनता जा रहा है वो, तो उसकी ज़िंदगी का एक पैटर्न इसमें आप लोगों ने ड्रॉ किया है जो बेहद खूबसूरत तरीके से आप लोगों ने लिखा है और मज़दूरों की भाषा में लिखा है सब।
मजदूरों ने लिखा है दरअसल। हाँ हाँ,
हाँ, तो उनकी भाषा में जिस तरह से लिखा गया है, ये मैनेजमेंट पे हम अगर आप आए तो वर्कर का कंडीशन इस तरीके का है, तो अभी भी मेरे ख्याल से उसी तरह से बोला पंद्रह सेकंड मात्र बढ़े हैं। हालांकि हम लोग पंद्रह सेकंड भी वर्कर उसमें भी बहुत खुश होगा, पंद्रह सेकंड तो बढ़े कम से कम। तो आज के हालात में आप कैसे देख रहे हैं सारे कॉन्ट उस समय की जो कंडीशन लड़ाई हुई मजदूरों की, आज यहाँ तक पहुँचे, आज कुछ बदलाव दिखता है क्या मैनेजमेंट में, सरकारों के रुख में कोई बदलाव दिख रहा है क्या आप लोगों को?
दिख रहा है कोई बदलाव? मुझे तो देखिए, ये तो मारुति में संघर्ष हो गया तो पंद्रह सेकंड बढ़ गए, दूसरी फैक्ट्रियों में तो शायद नहीं बढ़े होंगे, और इतनी बड़ी कुर्बानी दे करके पंद्रह सेकंड आप मैनेजमेंट से छीन लें, ये बहुत बड़ी उपलब्धि एक तरह से है भी, और एक तरह से देखा जाए तो ये जारी संघर्ष का अंग है। मगर मुझे लगता है कि आज के हालात और भी ख़राब होते जा रहे हैं। अब मारुति में ही देखिए, ठेका मजदूरी पहले तो जब पब्लिक सेक्टर में थी तब उसमें फिर भी एक कल्याणकारी पक्ष हुआ करता था, अब तो ठेका मजदूरी ही नियम बन गया है, सिर्फ मारुति में नहीं, बहुत सारी फैक्ट्रियों में।
सारी Automobile सेक्टर
और आप जापानी प्रबंधन को देखें तो वो आम तौर से हर जगह लागू होने लगा है। मारुति से शुरुआत ज़रूर हुई थी, लेकिन उसके कई पक्ष हैं जो हर इंडस्ट्री में लागू किए जा रहे हैं, और लोगों को समझ में आ रहा है कि इस तरह से जो है मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा कमाया जा सकता है। तो मज़दूरों के हालात जो हैं वो मुझे तो नहीं लगता है कि ज़्यादातर मज़दूरों के हालात सुधरे हैं, उल्टा जो है उनके बिगड़ने की संभावना ज़्यादा है। ज़्यादातर मज़दूरों के हालात वैसे के वैसे हैं। अब तो जो ठेके पे पहले काम करते थे, वो किताब में भी है कि पाँच पाँच छः छः साल एक ही मज़दूर जो है थोड़े थोड़े दिनों की छुट्टी के बाद में उसी फैक्ट्री में काम करता रहता था। उसे ये तो भरोसा रहता था कि अभी मिल जाएगा फिर से काम।
काम है।
अब वो भी सिस्टम ख़त्म हो गया। अब जो है सीधे ठेके पे मारुति रख रही है, ठेकेदार चले गए बीच में से। अब एक नीम है, नेशनल एम्प्लॉयबिलिटी एनहांसमेंट मिशन एक है, शुरू किया है सरकार ने, तो उसमें सरकार कुछ पैसा देती है। और मारुति ने अपना एक, मारुति ने ही नहीं, शायद ह्युंडई ने और होंडा ने भी, वो चेक करना पड़ेगा, अपने ट्रेनिंग एकेडमीज शुरू की हैं।
बहुत सारी फैक्ट्रियों में इस तरह काम हो रहा है।
तो अब तो आईटीआई के डिप्लोमा की भी ज़रूरत नहीं है। आप मज़दूरों, आप लोगों को लगा लेते हैं, उनको कुछ ट्रेनिंग दे देते हैं, उसके बाद एक डिप्लोमा पकड़ा देते हैं, उसके बाद आप बाज़ार में जाइए और देखिए आपको काम मिलता है कि नहीं मिलता है। कुछ हद तक वो ये कह रहे हैं कि कोविड की वजह से जिन लोगों ने काम पे से चले गए थे और लौट के नहीं आए, तो उससे जो मज़दूरों की कमी हो गई है, उसकी भी पूर्ति हम इससे कर रहे हैं, इस तरह की ट्रेनिंग से कर रहे हैं। तो बहुत हद तक मैनेजमेंट ने जो है इसका पूरी पूरे पूरे तरीके से लाभ उठाने की कोशिश की है और ठेका मजदूरी जो है अब नियम बनता जा रहा है।
वही जापानी मैनेजमेंट को बार बार अपनी किताबों में कोट किया और बातचीत में बता रही, क्योंकि ये कंपनी मारुति के जो इस्टेब्लिशमेंट था, एक तरीके से मैं कहूँ तो आपकी किताब से पढ़ के मुझे पता चला, जो एक ये देश के बड़े नेता के बेटे का एक शौक था जिसको बनाने का पूरा ये तैयार किया गया मारुति का लॉन्च। शायद उस समय इसकी डिमांड मार्केट में नहीं थी, ज़रूरत भी नहीं थी, ज़बरदस्ती इसकी बना के क्रिएट करने की कोशिश हुई।
एक नेता के शौक की बात थी। उस तरीके से पब्लिक सेक्टर जिस तरह से मैनेजमेंट आया और उसने क्योंकि उससे पहले भी भारत में कंपनियाँ चल रही थी, इस जापानी मैनेजमेंट ने क्या बदलाव किए और इसकी क्या खासियतें थी? क्योंकि जापान में हम देख रहे हैं कितने मजदूर आत्महत्या करें, इसमें जिक्र भी अभी किताब में भी जिक्र है, उस वर्किंग कंडीशन की वजह से ही लगातार मजदूर परेशान होकर वहाँ मर रहे हैं क्योंकि वो काम छूट नहीं मिल रही है ज़िंदगी में उनके। तो वो मैनेजमेंट का क्या असर रहा भारतीय औद्योगिकरण पे आप देखते हैं, खासकर इस Automobile सेक्टर में, तो उसके बारे में कुछ बताएं।
ये जैसे आपने कहा ये आ, कैसे क्या कहते हैं इसको, खारोशी।
खारुसी, हाँ।
खारोशी।
तो खारोशी क्या होता है? खारोशी एक जापानी शब्द है, उसका क्या मतलब कि डेथ बाय ओवरवर्क।
हम्म।
तो डेथ बाय ओवरवर्क हम ये हम जहाँ तक मुझे मालूम है हमने कभी सोचा ही नहीं था कि लोग काम इतना इतना स्ट्रेस पड़ेगा कि लोग मर जाते हैं। और ये जापानी लॉयर्स ने ही ये टर्म शुरू किया। आज जाके आईएलओ की report, Indian labour international labour organisation की अभी रिपोर्ट हाल में आई है इसी साल, कि पूरे दुनिया में सब जगह खारोशी डेथ्स हो रहे हैं। तो लेवल ऑफ एक्सप्लॉयटेशन जो है, वो जो इन्होंने कहा तौलिया का निचोड़, वो जो है वो सब जगह हो गया है।
हम्म।
और ये जापानीज़ मैनेजमेंट की देन है। जापानीज़ मैनेजमेंट ने सोचा कि एक एक सेकंड एक वर्कर को कैस किस तरह से शोषित किया जाए। जापान में अब इनको कुछ कुछ थोड़ा बहुत सुधार आया है, लेकिन वो जो सुधार है वो यहाँ नहीं लागू हुआ है। तो ये है इस किस्म का जो शोषण, और बिल्कुल इसमें कोई वेलफेयर मेजर्स नहीं है, कुछ नहीं है, एक रिलीवर तक नहीं। अगर आपको पेशाब करना हो बीच में या कहीं बाथरूम जाना हो तो रिलीवर नहीं है। लोग वहाँ करते करते पेशाब कर देते हैं, बीमार होते हैं तब भी वो पेशाब कर देते हैं और तब भी रिलीवर नहीं है। ये है जापानीज़ मैनेजमेंट।
जिसका जिक्र आपकी किताब में है भी, जो कई बार जो कन्वेयर बेल्ट जो है उसको वो छोड़ नहीं सकता, इस कारण उसने वहाँ पेशाब किया है या फिर और तरीके की दिक्कतें हुई, इसे कई तरह की बीमारियों का सामना भी उन वर्करों को करना पड़ा है।
हम्म।
अब सबसे इसमें खूबसूरत जो है अपनी एक छोटी सी बात है, शायद वो नोटिस नहीं हुई हो या हुई हो, सुजुकी मैनेजमेंट आने के बाद सबसे पहले उसने जो किया, एक घड़ी लाई, जो घड़ी सेकंड के सौवें हिस्से को भी दिखाती है।
हम्म। हम्म।
तो वो तो देखने पे तो लगता है चलो एक नॉर्मल घड़ी आई, लेकिन उसका मतलब ये था जो वो उस सेकंड के सौवें हिस्से को भी इस्तेमाल करना चाहते थे। तो इस तरह का मैनेजमेंट अब पहले मारुति या सुजुकी में जिस तरह सुजुकी लेके आई इंडिया में, लेकिन हम धीरे धीरे देख रहे हैं बाकी जगह भी होता जा रहा है, या खासकर Automobile सेक्टर जो पूरा बन रहा है, कॉरिडोर है ये, उसमें दिख रहा है।
तो उसका इम्पैक्ट तो लगातार बढ़ता ही जा रहा है। आंदोलन हुआ, लोग जीत, कुछ जीत हासिल हुई या कहीं जीत हासिल भी नहीं हुई, लेकिन संघर्ष हुआ। लोगों को, सरकारों को तो कम से कम जानकारी होगी ही, क्योंकि सरकार उस समय उसकी पार्टनरशिप में थी। और पीएसयू में होते हुए भी हमने देखा है वहाँ पे जो पीएसयू की सुविधाएँ थी वो सुजुकी ने किस तरीके से बार्गेनिंग पावर इस्तेमाल करते हुए वो नहीं लागू करने दी, बहुत सारी सुविधाएँ उसने रोकी। तो ये हमारे सरकारों का रवैया दिखाता है मजदूरों के प्रति कैसा है। और उस समय भी तो वैसा ही था, और अभी हम देख रहे हैं जो सुजुकी के सामने सरकार कितनी बार झुकी, वही बहुत मजबूत सरकार थी। अभी भी हम देख रहे हैं कर्नाटक में हमारे पास एक एग्जाम्पल है, एक फॉरेन कंपनी है एप्पल, फॉर एप्पल के लिए काम करती है, फॉक्सकॉन करके, उसने सरकार से बार्गेन किया जो 12 घंटे काम कराने की अनुमति हमको दो, सरकार ने दे दिया है। उस तरह के बदलाव हो रहे हैं जो सारे के सारे श्रम विरोधी हैं या मजदूर विरोधी हैं। तो आपको क्या उसमें बदलाव दिखता है सरकारों के रवैये में, या सरकार और क्रूर हुई है मालिकों के साथ, या बाहर के कैपिटलिस्ट खास तौर पे जो हिंदुस्तान से बाहर के व्यापारी हैं या बाहर के निवेशक हैं, उसके लिए सरकार को बहुत ज़्यादा झुकना पड़ता है मजदूरों की खून की शर्त पे या उनके श्रम की तुलना में बहुत कम उनको पैसा देने के मामले में?
नहीं, ये तो है ही, क्योंकि ये जो हमने भी किताब में भी लिखा है कि दो शर्तें होती हैं हर मल्टीनेशनल की, एक टैक्स एग्जेम्पशन और एक लेबर लॉ एग्जेम्पशन।
हम्म।
तो ये दो उनकी शर्त हैं और उनको मानना ही पड़ेगा। और इनकी इस ये प्रभाव पड़ा है कि लेबर कोर्ट, लेबर मशीनरी, पूरी जो लेबर डिस्प्यूट मशीनरी है उसको ख़त्म कर किया जा रहा है अब।
अभी तो जिस तरह से अब सरकारें बार बार दावा करती है, प्रचार होता है आत्मनिर्भर भारत या बहुत सारी योजनाएं जिसमें विदेश से निवेश लाने की बात हो रही है, चाइना से ज़्यादा हम यहाँ काम करेंगे, लेकिन उसमें सब बाहरी कंपनी है। तो उसमें मजदूर अपने आप को उस प्रचार में कहाँ देख पा रहा है या कहाँ है हिंदुस्तान का जो मजदूर है? क्योंकि हम देख रहे हैं जो लगातार मजदूरों में असंतोष तो बढ़ ही रहा है ना, उसकी सुरक्षाएं कम हो रही हैं, लेकिन सरकार दूसरी तरफ चमकता हुआ भारत बोल रही है निवेश आएगा तो मूलभूत सुविधाओं का विस्तार होगा, बढ़ेगा, मल्टीनेशनल कंपनी आएंगी, तो उस, जैसे गुड़गांव एक चमकता हुआ शहर बना है, तो उस चमकते हुए शहर की कीमत मजदूर कितना चुकाया है या चुका रहा है, आप लोगों ने तो देखा ग्राउंड पे जाके, वो आपको क्या लगता है किस तरह की कीमत उसको चुकानी पड़ रही है अभी?
उसे तो हर तरह की कीमत चुकानी पड़ रही है। देखिए, जो बहुत कम ज़मीन वाले हैं उन लोगों के पास चॉइस क्या है, नौकरियां और कौन सी हैं, है ना। तो ये जो चमकता हुआ भारत बन रहा है, कुछ लोगों के लिए सच्ची में चमक रहा है, जो मध्यम वर्ग के हैं, उच्च मध्यम वर्ग के हैं, जिनको प्रबंध में नौकरियां मिलती हैं, आईटी में चले जाते हैं, उनके लिए चमक रहा है। जो पूंजीपति हैं, छोटे मोटे व्यवसायी हैं, उनके लिए चमक रहा है। जो गांव के भी जो हैं बड़े बड़े जिनके पास ज़मीनों के टुकड़े हैं उनकी ज़मीनें ले ली जाती हैं, रिहायशी इलाके बन जाते हैं या फैक्ट्रियाँ बन जाती हैं, उनको कुछ पैसा मिल जाता है। उनके लिए थोड़ा बहुत, क्योंकि खेती में तो जितना संकट है कुछ कमाई तो होती नहीं है, तो उनके लिए फिर भी कुछ अच्छी खबर होगी ये। लेकिन ज़्यादातर लोगों के हालात तो ऐसे नहीं हैं। ज़्यादातर लोगों को तो सुबह अगर अगली सुबह रोटी खानी है तो पिछले सुबह से शाम तक काम करना ही पड़ेगा, ये उनकी हालत है। तो उनके पास ऑप्शन ज़्यादा नहीं है। और अब उल्टा हम ये देख रहे हैं कि Haryana में देखिए छोटा सा राज्य है, सबसे ज़्यादा उद्योग यहाँ है, यहाँ Automobile हब बन रहा है, यहाँ जापानी शहर बनने वाले हैं, जापानी रेस्तरां बन रहे हैं, जाने क्या क्या हो रहा है। Gurgaon को मिलेनियम सिटी बोल रहे हैं जो पाँच किलोमीटर का दायरा है, उसके बाहर का Gurgaon तो पता नहीं फर्स्ट मिलेनियम बीसीई का होगा, हाँ, जहाँ मजदूर रहते हैं, जहाँ आम लोग रहते हैं, हाँ, तो वो तो प्राचीन भारत में अटका हुआ है।
हम्म। जहाँ मजदूर रहता है एक्चुअल।
तो वो उन लोगों के को छोड़ दें अगर आप, तो मज़दूरों की और आम लोगों की दशा बहुत अच्छी तो नहीं है, हाँ? और उनके पास कोई और रास्ता भी नहीं, उपाय भी नहीं है सिवाय इसके कि वो लोग एक होएं और इस ट्रेंड के ख़िलाफ़, इस रुझान के ख़िलाफ़ थोड़ा सा संघर्ष करें। आप देख रहे हैं कि चा अभी संघर्ष बढ़ते जा रहे हैं और कोई ऑप्शन है भी नहीं।
अब संघर्ष की बात करूँ, मारुति की ही वेंडर कंपनी वेलसोनिका के मजदूर लगातार सड़क पे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि यूनियन बनाने का अधिकार है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि मजदूर मारुति का आंदोलन भी हो पाया, भी यूनियन बना पाए, वो कुछ कर पाए, लेकिन सरकारें अब यूनियन बनाने के हक को ही ख़त्म करती हुई दिख रही हैं। पिछले पाँच दस साल से कोई नई यूनियन बनाने बड़ी, जो बेलसोनिका का पूरा स्ट्राइक है या हड़ताल हो रही है या लोग धरने बैठे हैं, वो इसीलिए है। तो लेकिन जैसे आपने बोला ना, Haryana में या छोटा शहर जो एक मिलेनियम सिटी बन रहा है, ये एक दूसरा कॉन्ट्रडिक्शन भी है, जो जीडीपी का बड़ा हिस्सा उसका उद्योग से आता है, लेकिन वहाँ के लोगों को काम नहीं मिल रहा है।
हाँ, बेरोजगारी सब वही है।
ये सबसे ज़्यादा बेरोजगारी भी उधर ही है, क्योंकि ये मेरे ख्याल से एक नया पैटर्न ड्रॉ किया गया जो लोकल मजदूरों को नहीं रखना है, क्योंकि उनके पास ज़्यादा बार्गेनिंग पावर होती है, जो पॉलिटिकल सपोर्ट वो लेके आ जाते हैं या लोकल परिवार ग्रामीण लोग आते हैं। तो ये पैटर्न आप लोगों ने भी अपने उस रिसर्च में देखा या आप लोगों को महसूस हुआ इस तरह की कोई चीज़ है जो जिस तरह से लोकल को जानबूझ के साइडलाइन किया जा रहा है और प्रवासी मजदूरों को लाके उनको, जैसे अभी तमिलनाडु का ही ले तो तमिलनाडु में क्या हो रहा है, लोकल मजदूर लोकल मजदूर को काम नहीं मिल रहा, बाहर के मजदूर काम कर रहे हैं, सरकारें बोल रही हैं वेलकम, हालांकि प्रवासी मजदूरों का हक है काम करना, उनको मिलना चाहिए, लेकिन आप किस कीमत पर उनको काम दे रहे हैं? ये कोई प्रवासी मजदूरों के लिए भी अच्छी चीज़ नहीं है, ये सर फैक्ट्रियों के लिए अच्छी चीज़ है, मालिकों के लिए अच्छी चीज़ है, जो बाहर के मजदूरों की बार्गेनिंग पावर कम हो रही है। तो ये पैटर्न आप लोगों ने देखा क्या है, कुछ इससे आप लोग ड्रॉ कर पाए, आपकी किताब में भी कुछ जगह है
ये Haryana में एक्चुअली कानून बना है ना कि हाँ डोमिसाइल कि seventy percent
डोमिसाइल वाला भी अभी ये, हाँ
Seventy five percent.
seventy five percent. तो पहले हम लोग तो अपना चर्चा कर रहे थे, यूनियन में भी चर्चा हो रही थी कि इस कानून को हम सपोर्ट करें ना करें, लेकिन इसके खिलाफ कौन गया?
इसको स्टे ऑर्डर इसके खिलाफ तो ये उद्योगपति गए।
उद्योगपतियों ने।
क्योंकि फ़ायदा तो उसी का है।
तो और समय और ये जो कानून बना था किस क्यों बना था? ये एक इलेक्शन प्लॉय था इलेक्शन के लिए बना था और अब वो हो गया स्टे ऑर्डर हो गया।
हम्म। उसके सरकार भी कोई इस पर चर्चा नहीं कर रही।
ना।
प्रवासी मजदूरों को इसीलिए उद्योगपति रखना चाहते हैं क्योंकि उनका कोई स्थानीय जो है वो सपोर्ट नहीं होता ना,
सपोर्ट।
क्यों क्योंकि मारुति वाले आंदोलन में देखा परिवार किस तरीके से निकले बड़ी संख्या में, दिल्ली तक आए परिवार।
कि उनको कहाँ से समर्थन मिलेगा।
आप देखें इस किताब में भी आपने कहीं जिक्र किया है उसका, जो क्योंकि लोकल थे तो उनका परिवार जैसे सपोर्ट कर पाया। अगर प्रवासी होगा, अगर चार दिन पैसा नहीं आएगा तो अपने घर का गुजर भी नहीं कर सकता।
नहीं कर सकता।
तो एक बड़ी जिम्मेदारी जाती है जो लोकल्स उसके साथ रहे हैं। और हालांकि बाद में हमने आपकी किताब में ही आखिरी में है जो किस तरह से लोकल ही मजदूरों के खिलाफ पंचायत करके बोल रहे हैं जो ये सारे गलत कर रहे थे।
खिलाफ। बहुत सारे गांव के पंचायतों ने हाँ वो वो महापंचायत करके प्रस्ताव पारित किया था मजदूरों के खिलाफ।
200 गांवों की पंचायत आपने लिखा इसमें।
बट क्यों किया था?
वही क्यों
उन्होंने किया था क्यों कर जब ज़मीन चली गई तो उनके पास बस एक चारा है कि छोटे छोटे कमरे बनाएं और
मजदूर
किराए पर दे दें।
किराए पे दें। तो उनको लगा कि ये जो यूनियन है ये संघर्ष की वजह से ये तो फैक्ट्री उठ के चली जाएगी। तो ये भी सुजुकी ने किया कि हम हमारे वर्कर्स और हमारे जो गांव वाले हैं उनके बीच में लड़ाई करवाई, नफरत फैलाई।
फिर हमारा क्या
ये भी हुआ है इस इस फैक्ट्री के वजह।
ये तो नॉर्मली क्योंकि किसानों की ज़मीन जाने के बाद उनके पास कमाई का कोई धंधा था नहीं, वो मजदूरों से ही दुकान बेच के सामान लेते हैं। क्योंकि वहाँ तो मैंने हम लोगों ने कई बार औद्योगिक क्षेत्र में देखा है, जो मकान मालिक बोलता राशन हमारे यहाँ से लो, दूसरी जगह से राशन भी नहीं ले सकते, तो उनका तो वो जरिया था।
हाँ।
लेकिन जब अब एक चीज़ इसमें वापस जाते हैं, जब विदेशी कंपनियां हिंदुस्तान आती है तो इस खबर को, इस किताब को पढ़ने के बाद तो एक चीज़ तो स्पष्ट होती है, वो आपके जीडीपी में, आपको टेक्नोलॉजी में या आपके उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ मुनाफे के लिए आ रही है। जो उसके कॉन्ट्रैक्ट हुआ था उसमें उसने जो बातें कही थी उसको भी नहीं मानता। तकनीक वहाँ से मंगाने के लिए कितना संघर्ष हुआ है, कितने अब यहाँ के अधिकारी लड़े हैं, वो चीज़ें दिखाती हैं। और वो पैटर्न उसके बावजूद सरकारें क्यों बार बार झुक रही हैं, ये बड़ा सवाल है। ये आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है कि इससे बात करने, या आपने जितना लोगों से, अधिकारियों से भी बात करी है आपने, तो तो ऐसा क्या है जो सरकार बार बार उनकी शर्तों पर काम करने को मजबूर हो जाती है, वो अभी भी हो रही है?
देखिए, मैं तो अर्थशास्त्री नहीं हूँ और वैसे भी अर्थशास्त्र के नाम से मेरे दिमाग के तो शटर ही डाउन हो जाते हैं, तो बहुत सी चीज़ें तो मुझे भी समझ में नहीं आती हैं।
लेकिन कहते तो यही हैं कि हमको हार्ड करेंसी की ज़रूरत है, विदेशी मुद्रा की ज़रूरत है, पूंजी की ज़रूरत है और हमारे पास नहीं है। और तक टेक्नोलॉजी तो है ही नहीं, प्रौद्योगिकी के जहाँ पर दूसरे देशों में तरक्की हुई है, उन्होंने नई नई चीज़ें ईजाद की हैं, तो उसकी हम कीमत चुका करके ख़रीद नहीं सकते हैं, तो उन्हीं को यहाँ लेकर के आने के लिए हमें प्रोत्साहित करना चाहिए, इसलिए लाया जाता है, ये कहते हैं। लेकिन ईमानदारी से बताऊं तो अर्थशास्त्र की बारीकी मैं नहीं जानती हूँ और मैं ये नहीं समझा सकती हूँ। आप क्या कहती हैं?
नहीं, सुजुकी के मामले में तो हमने देखा ना, वो सुजुकी बहुत जापान में बहुत ज़्यादा टेक्निकली साउंड कंपनी नहीं मानी जाती।
हाँ।
आपने किताब में उसका जिस तरह जिक्र किया है, वो बहुत वहाँ की छोटी या बहुत मामूली कंपनी थी जिसको भारत सरकार ने बहुत ज़्यादा, या कहें भारत में काम आने के बाद ही उसका ग्रोथ हुआ है पूरी तरीके से।
बहुत बहुत।
और वो कंपनी भी हमको टेक्नोलॉजी नहीं दे रही, वो उस कंपनी, वो कंपनी भी हमको भारत सरकार जो इतनी बड़ी सरकार के तौर पे उस मतलब कई बार तो बीच में ताकतवर मुख्यमंत्री भी रहे, कुछ कमज़ोर मुख्यमंत्री भी रहे, प्रधानमंत्री रहे, वो झुका के ले गई। तो ये तो एक चौंकाने वाली बात है ही ना।
नहीं मुकुंद जी, ये पुरानी बात है,
हाँ।
हाँ।
आज तो ऐसा नहीं है।
आज तो
आज तो सबसे आधुनिकृत फैक्ट्रियां वही लगा रहे हैं, सबसे ज़्यादा रोबोट्स वो लगा रहे हैं। कितनी बता रही थी आप?
अब Gurgaon Manesar को मिला के पाँच हज़ार रोबोट्स हैं।
हाँ, मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा उसका ग्रोथ जो सुजुकी खुद का ग्रोथ वो मारुति के साथ आने के बाद भी हुआ है।
नहीं तो आपका ये कहना है कि सरकार, हिंदुस्तान की सरकार अपना इंडिपेंडेंस नहीं है और कोऑपरेट रोल, तो अगर हम इसको समझें एक पॉलिटिकली, मैं इकोनॉमिक्स नहीं जानती हूँ लेकिन पॉलिटिकली अगर हम समझें तो ये है कॉर्पोरेट ग्लोबलाइजेशन, जहाँ जहाँ जो वेलफेयर स्टेट्स हैं पूरे दुनिया में वो रोल बैक हो रही हैं, जितने सोशल सिक्योरिटी है वो रोल बैक हो गई हैं, और वर्ल्ड बैंक आईएमएफ जो कंडीशंस इम्पोज कर रही हैं, इसका मतलब है हेल्थ, एजुकेशन, जितनी माने सोशल वेलफेयर स्कीम्स थी वो ख़त्म होती जा रही हैं, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और उस ये जो जिस तरह का ग्रोथ हो रहा है इसमें प्रोडक्शन नहीं होता है, और ये ग्रोथ जो है अगर चार परसेंट भी हो या दो परसेंट हो, बैंक्स क्रैश हो रहे हैं। तो ये एक नया स्टेज ऑफ कैपिटलिज्म है जहाँ लोग लोग लोगों का कोई, जो हम अपने सारे जितने constitutions, democratic constitution, we the people, अब वी द पीपल नहीं है, वी द कॉर्पोरेट्स है।
<laughs>
ये आज हो, ये ऐसी स्थिति है।
हो गया है।
ये लेकिन इस आंदोलन में ये तो हमने आरसी भार्गव कितना जिक्र हुआ है, किस तरीके से वो इंडियन गवर्नमेंट का आदमी हो के बाद में धीरे धीरे सुजुकी का ही आदमी हो गया, उसकी तरफ से बार्गेन करने लग गए। लेकिन इस आंदोलन में एक बड़ी चीज़ जो आपने अपनी किताब में भी आखिरी में भी लिखा है और उसका जिक्र पहले भी किया था, किस तरह से कास्ट का सवाल जो है मजदूर यूनियन में आने के बाद टूटता है, जैसे उसको कास्ट की गालियाँ दी, जाति सूचक शब्द बोल के गालियाँ दी गई, लेकिन बाद में जो दूसरे जाति के यूनियन के लोग थे उन्होंने सपोर्ट किया। तो ये यूनियन का एक बड़ा अच्छा अभी भी है, मजदूर यूनियन में अभी भी है, जो कि हम अभी पीछे आपको याद होगा Manesar में ही हिंदू महापंचायतों का दौर शुरू हुआ, तो उसका कोई पॉलिटिकल फोर्स उसका विरोध नहीं कर पाई थी, लेकिन जो ट्रेड यूनियन है, मजदूर यूनियन है, उन्होंने उसके खिलाफ स्टेटमेंट दिया जो ये मजदूरों को बांटने की साजिश है।
हम्म।
तो ये जो एक था इस, इस पूरे आंदोलन में और मारुति के आंदोलन में उसकी कितनी बड़ी भूमिका थी?
देखिए, जैसा कि अंबेडकर ने कहा ही था कि caste is not division of labour, it is division of labourers. तो वही बात यहाँ के मजदूर संघ अब कह रहे हैं, जो बड़ी खुशी की बात है। ये सच है कि जाति ख़त्म तो नहीं हुई है, जातियाँ तो अभी भी हैं, लोग अपनी ही जाति में शादी करते हैं और बहुत सारे मजदूर जो शहर में आके रह रहे हैं वो जब गांव जाते हैं तो गांव की उन्हीं बंदिशों के अंदर रहते हैं। अब हालांकि ये बंदिशें थोड़ी कमज़ोर पड़ी हैं, थोड़ी ढीली पड़ी हैं और मज़दूरों का कहना है कि जब वो गांव भी लौट के जाते हैं तो यहाँ दूसरी जातियों के साथ रह लेते हैं। पहले गांव जाते थे तो अपने ही गांव के दूसरी जात के मजदूर के साथ, ख़ासतौर से अगर वो अछूत जाति का हो, कथित अछूत जाति का, तो उसके साथ खाना नहीं खाते थे।
हम्म।
लेकिन अब वो ऐसा नहीं रह गया है इतना ज़्यादा, अब एक दूसरे के घर भी आते जाते हैं। तो ये जाति के जो बंधन ढीले पड़े हैं, बहुत अच्छी बात है। एक और बात हमने ये देखी कि Gurgaon की मारुति में शेड्यूल कास्ट मज़दूरों का अलग एसोसिएशन था, एक संघ था, जो Manesar में कभी नहीं बना। और उनको तो जानकारी भी नहीं थी कि Gurgaon की फैक्ट्री में ऐसा भी हुआ करता था। तो तब तक आते आते जाति के बंधन काफ़ी ढीले पड़ चुके थे और ये कुछ हद तक ये चेतना आ गई थी कि भाई हम लोग मज़दूर हैं, हमारी ज़िंदगियाँ एक दूसरे से जुड़ी हैं और हम सब भला होगा तो हम सब का एक साथ होगा, बुरा होगा तो एक साथ होगा। और प्रबंध की तरफ से कोई भी होगा वो हमें कई तरीके से बांटने की कोशिश करेगा, मज़हब के आधार पर करेगा, जाति के आधार पर करेगा, तो इन चालों को चालों में नहीं फंसना है। ये एक बहुत ही उत्साहवर्धक बात है जो मैंने Manesar में देखी और मुझे ये जानकर अभी भी खुशी होती है कि ये इतनी पुरानी बात है और अभी तक वो बात बनी हुई है और मजबूत हुई है और बंधन जो है ढीले पड़े हैं। अभी ऐसी स्थिति नहीं आई है कि अंतर्जातीय विवाह ही होने लगेंगे, लेकिन हाँ, साथ उठना बैठना खाना पीना और इस बात को महसूस करना कि जाति के नाम की गाली नहीं दी जानी चाहिए, माँ बहन के नाम की गाली नहीं दी जानी चाहिए, ये एक बहुत उत्साहवर्धक डेवलपमेंट यहाँ पर हुआ है।
आपकी किताब में ही कई जगह जिक्र है जो मजदूरों को जब गांव वापस गए वो, तो गांव वालों ने उनका वेलकम किया, उनकी फैमिली के कई जगह सपोर्ट मिला है उनको, जो, जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, दूसरे गांव के लोगों ने सपोर्ट किया है।
हम्म।
हालांकि आखिरी में ये भी बोल दिया इनको झगड़ना नहीं चाहिए था, काम मिल रहा था काम चुपचाप करते रहते।
हम्म।
इसके बाद जैसे हम इस, इस किताब में ही जब आगे बढ़ रहे हैं और चीज़ों को पढ़ते हैं तो एक चीज़ और समझ में आती है, जिस तरीके से आप उस पूरे इलाके में एक जो चेतना मजदूरों के बीच में बनी, उसने लोकल लेवल पे भी कुछ असर किया, क्योंकि वो मजदूर तो पहले गाँव में ही थे, लेकिन जब उनका साझा संघर्ष हुआ तो घरों तक पहुँचा। घरों से जिस तरह गाँव में और Haryana के बारे में जिस तरह से बाहर धारणा है, बंद सोसाइटी है, उसमें ये छोटे-छोटे चेंजेस कितनी बड़ी भूमिका निभा सकते हैं या निभा रहे हैं। और जो आपने एक बात कही थी जिसमें आप मजदूरों का अलग एसोसिएशन जाति के नाम पे या शेड्यूल्ड कास्ट का, उसका बड़ा कारण ये था जो आरक्षण था पहले वहाँ पीएसयू में, जो धीरे-धीरे उन्होंने ख़त्म कर दिया, तो वो कितना इम्पोर्टेंट था और जिसको दोबारा से रिस्टोर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आप लोगों को क्या समझ बनी? जो आरक्षण था जिसके बाद बहुत सारी संख्या एस सी एस टी मजदूरों की संख्या कम ही हुई होगी या हो रही है, तो प्राइवेट सेक्टर में एक रिजर्वेशन की मांग बढ़ जो रही है आज के दौर में, क्योंकि सरकारी सेक्टर तो बचा नहीं, तो इसको आप लोग कैसे देखते हैं?
देखिए, जाति के आधार पर देखा जाए कि कितने मजदूर काम कर रहे हैं, उनमें कौन से किस जात के हैं, ये आंकड़े तो हमें मिले नहीं हैं, तो हम इसके बारे में कुछ जो है वो कह नहीं सकते, बहुत दावे के साथ नहीं कह सकते हैं।
हम्म।
मगर ये सच नहीं है कि आरक्षण ख़त्म हो गया तो प्राइवेट सेक्टर में मज़दूरों को काम, ये शेड्यूल कास्ट मज़दूरों को काम नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं है।
हम्म।
मजदूरी है जो, और ख़ास तौर से जब ठेकेदार के ज़रिए आते हैं तो इतना फ़र्क भी नहीं पड़ता है। और मैं प्रबंध को तो इस बात से कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है, जो कन्वेयर बेल्ट पे काम कर सकता है, तेज़ी से कर सकता है, हाथ पैर चला सकता है, ठीक है, उसकी जात कुछ भी हो। तो ये मुझे नहीं लगता है कि इतना ज़्यादा फ़र्क उनके एम्प्लॉयमेंट पे पड़ा है, लेकिन ये एक इम्प्रेशनिस्टिक बात है, अभी अध्ययन के आधार, अध्ययन तो किया नहीं है तो उसके आधार पर कुछ कह नहीं सकते।
नहीं, लेकिन एक चीज़ तो हमें पता चली थी जो हम चाह रहे थे कि हम और गहराई में जाए, हम जा नहीं पाए, कि जो मैनेजमेंट है उसने हाँ कोशिश की थी, है ना, आइडेंटिटी politics की, एक मुसलमान वर्कर को एक हिंदू वर्कर से माने
हम्म, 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 हाँ, करने की, हाँ,
लड़ा।
लड़वाने की,
लड़वाने की, तो ये मैनेजमेंट, ये हमने थोड़ा थोड़ी कहानियाँ सुनी थी लेकिन हम गहराई में नहीं जा पाए।
हाँ,
लेकिन ये मैनेजमेंट की तरफ से हुआ था, यूनियन ने करने करवाने नहीं दिया
हम्म, हाँ,
यूनियन ने उसको बचाया है।
और रेजिस्ट किया, बिल्कुल बचा रखा है और बहुत कॉन्शियसली बचा रखा है।
हाँ, यूनियन, हाँ, बचा रखा है।
लेकिन एक कहानी आपको मैं बताऊं जो वर्कर ने बाद में बताई, मैंने आपको भी नहीं सुनाई, लेकिन एक वर्कर खुशीराम ने बताया कि वो उसके गांव में स्पोर्ट्स होते थे, तो स्पोर्ट्स में ज़्यादातर जो कुश्तियाँ होती थी उसमें औरत लड़कियाँ नहीं जाती थी या इजाज़त नहीं थी, और कुछ ये जाट वाले और या राजपूत थे, तो ये मारुति वर्कर्स ने लड़ा कि ये लड़कियाँ भी कुश्ती कर सकती हैं।
हम्म, हम्म, हाँ,
और ये करवाई गाँव के स्पोर्ट्स में।
अरे वाह!
तो ये अलग अलग असर पड़ा है अलग अलग जगह असर पड़ा है।
ये सिर्फ जो लड़ाई थी कन्वेयर बेल्ट तक नहीं थी, ये भले हमको बाहर दिखता है पंद्रह सेकंड की ही जीत थी, लेकिन यूनियन
नहीं
नहीं।
ने किस तरह का स्ट्रगल नीचे तक ले गया वो।
नहीं, बहुत और कोविड के दौरान ये वर्कर्स ही ने खाना जमा किया, लोगों को दिया, स्लम्स में दिया। तो ये जो यूनियन और जो बनी और ये जो 500 वर्कर्स को निकाल दिया, अब उनका एक अभी भी एक बहुत असर है, अभी भी आप मिलते रहते हैं, अभी भी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। तो ये जो सॉलिड है और जितना पैसा जमा किया है, जो तेरह लोग, जो हमने यहाँ लिखा भी है, तेरह लोग जो जेल गए, उनके उनके लिए जो पैसा, उनकी फैमिलीज़ के लिए, उनके घर वालों के अगर किसी बहन की शादी हुई, उसके लिए इन्होंने खुद जमा किया। ये कोई बाहर से नहीं आया है।
यूनियन ने अपना कंट्रीब्यूशन मजदूरों से।
यूनियन ने और और अलग अलग यूनियंस ने भी पैसा दिया। ये बहुत बड़ी सॉलिडारिटी का एक मिसाल है।
बहुत बहुत बड़ी मिसाल है। और आप देखिए कि ये जो मज़दूरों का आंदोलन हुआ है, जैसा कि आप भी बत कह रहे थे कि उसका पूरा सामाजिक वातावरण पर असर है, मानसिकता पर असर है, उस वो बद, बदलाव की दिशा में जा रहा है और एक तरक्की पसंद बदलाव की दिशा में जा रहा है।
हम आखिरी में आपसे एक चीज़ समझना चाहते हैं, जो अभी केसों का, मजदूरों का केस और जो मारुति केस, उसका लीगल स्टेटस क्या है और कितने, जैसे हम जानते हैं दो मजदूरों की मौत भी हो गई है सजा के दौरान ही, तो उनका कानूनी जो संघर्ष है वो कहाँ तक पहुँचा है, उसका क्या आगे का रास्ता आप लोगों को दिखता
हम्म।
दो किस्म के केसेस हैं। एक तो क्रिमिनल केस है जो तेरह लोगों को लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिला, उसमें से दो लोग जो मर गए, तो वो जो केस है वो सारे जो अब बेल पे हैं और उनका जो अपील है वो हाई कोर्ट में अभी तक पड़ा हुआ है, आगे नहीं बढ़ रहा है।
है? हम्म। हाँ।
दूसरी बात, दूसरे जो केसेस हैं वो 400 कुछ केसेस हैं, 100 जो मजदूर हैं वो जो डिसमिस्ड हुए थे वो लेबर कोर्ट नहीं गए क्योंकि वो हिमाचल के थे या यूपी के थे, उनको लगा नहीं कि उनको इंसाफ मिलेगा। लेकिन ये 400 कुछ जो जिनके केस हो रहे हैं, 10 साल से केसेस हो रहे हैं, एक के बाद एक डेट्स लगती जा रही हैं, लोगों को आना पड़ता है, वकीलों को पैसा देना पड़ता है, खर्चा होता है, नौकरियां नहीं है, कोई सब्ज़ी बेच रहा है या कुछ कर रहा है, उनके असर जो पड़ा है, उनके बच्चे स्कूल में नहीं पढ़ पा रहे हैं, उनके घर नहीं, कोई नौकरी नहीं है, उनकी हेल्थ कंडीशंस इतनी ख़राब हैं। और इस सब के बीच में जो नाइंसाफ़ी जो ये है कोर्ट्स की ना नाइंसाफ़ी क्या क्या है, अगर कोई भी गलती होती है वर्कर की और लग या उनको लगता है गलती, तो 500 जुर्माना भी, 500 रुपये का जुर्माना भी, लेकिन मैनेजमेंट की तरफ से अगर कोई कुछ करता है तो कुछ नहीं। और 2018 में हाई कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया था कि ये एक्सपीडिशियस हियरिंग होनी चाहिए, अभी तक हो नहीं रही है।
और ये केसेस आते जा रहे हैं। तो इस पर मुझे ये कहना है कि ये लेबर कोर्ट, वर्कर्स राइट्स ये सही है, लेकिन ये जो वर्कर्स हैं ये हिंदुस्तान के नागरिक हैं। हिंदुस्तान के नागरिक का जो अधिकार है वो हमारे संविधान में है। तो वो जो संविधान में जो अधिकार हैं वो कहाँ हैं? वर्कर्स के लिए कहाँ हैं? आम लोगों के लिए कहाँ हैं? ये संविधान किसके लिए बना था? We the people. और अब ये जो अधिकार है कहाँ से जाएंगे, कहाँ लेंगे, कहाँ जाएंगे? कोर्ट में गए, बिल्कुल पीसफुली इनका एजिटेशन चल रहा है और कोई जगह नहीं है जहाँ जा सकते हैं।
आखिरी में आपसे एक अंतिम सवाल ही, आपने एक किताब लिखी, इसका लेकिन टाइटल आपको ये क्यों आपने दिया जो फैक्ट्री जापानी प्रतिरोध हिंदुस्तानी? <laughs> ये आपके दिमाग कहाँ से है?
इस पे हम दोनों के बीच भी काफ़ी बहस हुई थी, नहीं? जब मैं चाहती हूँ कि नंदिता इसका जवाब दें, क्योंकि उन्हीं का सुझाव था।
नहीं, हमने ये कहा कि एक तो ये फैक्ट्री थी जापानी, पहली फैक्ट्री थी, अब तो बहुत सारी हो गई हैं, और ये एक नया मैन्युफैक्चरिंग
अच्छा। हाँ।
स्टाइल।
तरीका, प्रोडक्शन स्टाइल, और इसका विरोध किसने किया है? वर्कर्स ने। तो लोगों, तो ये जो नेशनलिज्म है, राष्ट्रवाद है, ये वर्कर्स नेशनलिज्म है। Workers nationalism to protect Indian assets, workers nationalism to protect workers rights. तो ये जो था, ये इस माहौल में जब बहुत ज़्यादा बात होती है कि कौन से एंटी नेशनल हैं, कौन नेशनल है, तो इस पे मुझे लगा कि ये वर्कर्स क्या कर रहे हैं, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक्चुअली बचा रहे हैं, बिल्कुल पीसफुली बचा रहे हैं। कौन अभी तक इनको विश्वास है इस कॉन्स्टिट्यूशन में, वक, व, इस देश में। तो इसलिए मुझे लगा कि ये टाइटल इस कॉन्टेक्स्ट में
प्रासंगिक है,
प्रासंगिक है और ज़रूरी है लोगों को दिखाना कि ये वर्किंग क्लास नेशनलिज्म और मिडिल क्लास नेशनलिज्म का फ़र्क क्या है।
बिल्कुल।
इस किताब में आपका एक किताब दिखाएं इसमें।
देखिए, आप मैथ्यू अब्राहम को जो चार्जशीट मिला
हाँ, मैं
हाँ।
था, जो कि यूनियन के नेता थे,
हाँ।
हाँ।
Gurgaon यूनियन के, जबकि वो पब्लिक सेक्टर में थी, तब आरसी भार्गव उसके चेयरमैन थे, और तब उनको एक चार्जशीट मिला था कि अरे ये तो फैक्ट्री के गेट पे खड़े होके कह रहे होते हैं वह फैक्ट्री ये भारतीय संस्कृति जो है जापानी संस्कृति से बेहतर है, जबकि फैक्ट्री को तो चलना है जापानी संस्कृति से।
जापानी साइड में बेहतर है। हाँ, हाँ।
तो इसलिए ये भी एक इल्ज़ाम उन पे लगाया गया था कि इनको काम से निकालो, कि ये काम से क्यों ना निकाला जाए, ऐसा एक चार्जशीट उनको किया गया था। तो आप देखेंगे शुरू से ही इसमें जो है ना, भारतीय संस्कृति, भारतीय काम करने की शैली, भारतीय कानूनों को लागू करने का जो है वो मांग, ये सब चलते रहे हैं और अभी भी चल रहे हैं। और जैसा कि उन्होंने कहा कि ये
और आज तक टचवुड कोई सुसाइड नहीं हुई, डेथ नहीं हुई।
ये किताब एक मिनट, इस किताब में जब मैथ्यू अब्राहम का आपने जिक्र किया, अभी समय का अभाव है, इस किताब में पढ़ेंगे तो मैथ्यू अब्राहम की बहुत बड़ी भूमिका है, जिसको लेके पूरा यूनियन जिस तरह से स्टैब्लिश के वर्कर को हक की, क्योंकि इसमें जेबी यूनियन का बहुत जिक्र है, जो कि आज भी Gurgaon में आपको बोलचाल में मिल जाएगी, जो सरकारी यूनियंस हैं।
जी जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये पूरी किताब एक बेहद ज़रूरी किताब है, जिसको हर वर्किंग क्लास से जुड़े या काम करने आम लोगों को पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए किस तरीके से हमारे देश में राष्ट्रवाद का तो जिक्र होता है, लेकिन पहली राष्ट्रवादी सरकार में ही कंपनी का प्राइवेटाइजेशन भी हुआ है 2002 में। तो ये सारी चीज़ें एक बेहद ज़रूरी किताब जिसको पढ़ा जाना चाहिए और बहुत बेहद बेहतरीन ढंग से लिखा गया है। और ये बातचीत हमने करके समझने की कोशिश करी लिमिटेड समय में, जो इसका आज के समय में क्या प्रभाव पड़ा है या उस समय का आंदोलन का असर क्या था और किस तरह से सरकारों ने निजी कंपनियों से डील करती हैं और मज़दूरों के साथ किस तरह से व्यवहार होता है, ये सारी चीज़ें हैं इस किताब में आपको पढ़ने की मिलेंगी। इसीलिए हम चाहते हैं आप सभी लोग इस किताब को बेहद पढ़ें और समझें मजदूर आंदोलनों को, क्योंकि अभी भी संघर्ष जारी है। अभी भी बेलसोनिका के मजदूर Gurgaon Manesar में हड़ताल कर रहे हैं। 5 अप्रैल को देश भर के मजदूर किसान दिल्ली आ रहे हैं और अलग-अलग जगहों पर मजदूरों का आंदोलन इस तरह चलता ही जा रहा है। तो मजदूरों के संघर्ष की अलग-अलग कहानियाँ न्यूज़ क्लिक आपके बीच में लेके आता रहेगा, लेता लेके आता रहा भी है। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।